Welcome back दोस्तों, आज आपके लिए सबसे पहले लेके आ चुका हूं Oppo F25 Pro 5G smartphone. और भाई साहब इस बार डिजाइन देख सकते हो काफी ज्यादा कमाल की है। क्या आपको पता है जितनी कमाल की इसमें डिजाइन है ना, उससे कई गुना ज्यादा इसमें कमाल धमाल हिडन फीचर्स मिलने वाले हैं टिप्स एंड ट्रिक्स से, जिनको जानने के बाद में आप बोलोगे भाई मजा आ गया। तो सबसे पहले बता देता हूं, इसमें एक कॉलिंग को लेकर मजेदार फीचर्स मिलता है क्लियर वॉइस का, जिसके लिए आपको सिंपल जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में और फिर यहां पर साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर क्लिक करना है, नीचे स्लाइड करना है और क्लियर वॉइस के ऊपर क्लिक कर देना है। स्पेशली क्या होगा, अगर आप कोई ट्रैफिक के अंदर हो जहां पर आपको कॉल आ जाती है, बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा शोर शराबा नॉइस है, तो अगर आप इसको क्लियर वॉइस को ऑन कर देते हो तो बिल्कुल क्लियर आवाज सुनाई देगी, जिससे भी आप बात कर रहे हो और आसानी से कॉलिंग कर पाओगे। ये फीचर्स बहुत मजेदार है। फोटो एडिटिंग के लिए इसमें एक बेस्ट फीचर्स मिलता है। अगर आप कोई भी फोटो का बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हो या फिर स्टिकर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपको सब्जेक्ट के ऊपर टैप करके रखना है और यहाँ पर देख सकते हो ये रिमूव हो चुका है बैकग्राउंड। अब आप इसको यहीं से शेयर कर सकते हो, सेव कर सकते हो। जैसे मैंने इसको सेव किया है और अब मैं आपको बैक जाकर दिखा देता हूँ भाई कितनी अच्छी तरीके से बैकग्राउंड को रिमूव किया है और आप इसको स्टिकर में कन्वर्ट कर कर व्हाट्सएप पर भी किसी को सेंड कर सकते हो। अब मैं आपको फूड लवर के लिए एक मजेदार फीचर्स बता देता हूं। अगर आप कोई भी खाना ऑर्डर करते हो तो इसमें एक्वा डायनेमिक आइलैंड मिलता है, जिसमें मजेदार तरीके से ट्रैकिंग कर सकते हो। उसके लिए आपको आना है मोबाइल की सेटिंग में, स्पेशल फीचर्स के ऊपर क्लिक करना है और स्मार्ट सजेशन का ऑप्शन मिलेगा जिसको ऑन कर देना है और इन एप्लीकेशन के अंदर यूज कर पाओगे। अब इसमें क्या होगा, आपको कुछ इस तरीके से आइलैंड का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर टैप करके आप अपने ऑर्डर को देख सकते हो कितनी दूर है, ऑन the way है, तो आप डायरेक्टली यहीं से ट्रैकिंग कर सकते हो, एप्लीकेशन ओपन करने की जरूरत नहीं है। स्मार्टफोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। आप अपनी खुद की फोटो भी लगा सकते हो, कुछ इस तरीके से टाइम शो हो जाता है, नाम भी टैप कर सकते हो खुद का। ये सारी सेटिंग ऑन करने के लिए सिंपल आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में, वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है और देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में नीचे आने के बाद में बिटमोजी, कैनवास, खुद की फोटो का ऐसा इमोजी बना सकते हो, कस्टम पैटर्न मिल जाता है और इसके अंदर टेक्स्ट एंड इमेज एक साथ में अपनी फोटो के साथ में अपना खुद का नेम भी टैप कर सकते हो। जैसे हमने ये वाला सेट करके रखा था, इसको राउंड शेप में कर देना है क्योंकि काफी अच्छा लगेगा। फिर नीचे अपना नेम टैप कर देना है और उसका कलर भी यहाँ से चेंज करके अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद में भी और काफी सारे मजेदार फीचर्स मिल जाते हैं, ओमोजी का ऑप्शन मिल जाता है और इसमें आपको यहाँ पर मिलते हैं जैसे लाइव इफेक्ट है, तो इनको भी आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में सेट कर सकते हो, जो काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगते हैं। और ये वाली वॉच तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, जिसको आप यहाँ पर अप्लाई करके सेट कर सकते हो और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर शो हो जाएगी, जैसे कि बैटरी परसेंटेज, टाइम और कितनी बार अनलॉक किया है स्मार्टफोन को, वो भी इसमें शो हो जाता है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में तो काफ़ी अमेजिंग क्लॉक वगैरह फीचर्स इसमें मिल जाते हैं जो आप लॉक स्क्रीन के ऊपर सेट कर सकते हो।
इसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिलता है। ये स्मार्टफोन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट के साथ में आता है। जब भी इसको अनलॉक करते हो तो ऐसा एनिमेशन मिलता है, लेकिन उसको चेंज करके जैसे कि ये देख सकते हो कुछ ऐसा एनिमेशन आ गया फिंगरप्रिंट के ऊपर, कुछ ऐसा। ये वाला काफ़ी बेस्ट है, तो इनको आप अच्छी तरीके से सेट कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगे। दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कोई भी नोटिफिकेशन आता है, मैसेज आता है, तो इसमें वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करने पर एज लाइटिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसके ऊपर क्लिक करोगे तो तीन लाइट इफेक्ट मिलते हैं, जिस जैसे कि मैं ये ब्लू वाला कर देता हूँ। अब जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो कुछ सेकंड के लिए इस तरीके से आपको ये एनिमेशन चलता हुआ दिखाई देगा एज लाइटिंग में, जिसमें आप कलर चेंज भी कर सकते हो और अपने स्मार्टफोन को यूनिक बना सकते हो। और बैक आने के बाद में इसमें आपको कलर्स का ऑप्शन मिलता है। इसमें बेसिकली क्या होता है, जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन किया, जो भी चीज़ एक्टिवेट करते हैं उसका कलर ब्लू कलर है, लेकिन एक ही कलर से बोर हो चुके हो तो इसमें आपको कलर चेंज ऑप्शन भी मिल जाता है। कलर्स के ऊपर क्लिक करना है और इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे डिफरेंस कलर्स देखने को मिलते हैं। अब मैं नीचे स्लाइड करता हूँ तो ब्लू से ग्रीन हो चुका है। और इसमें कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन किया, अभी ये राउंड सर्कल के अंदर है, फ्लाइट मोड को ऑन करता हूं तो ये राउंड सर्कल में, तो इसका सर्कल चेंज करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। भाई कस्टमाइजेशन तो बहुत मिलती है। सेम वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है, क्विक सेटिंग में जाना है और यहाँ पर देख सकते हो ये विंडो वाला हो गया। अभी कुछ इस तरीके से डिजाइन हो जाती है और इसको आप स्क्वायर के अंदर कर सकते हो, जिसमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो इसमें काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन मिल जाती है। ये वाला मेरा फेवरेट है, जिसमें कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ये स्मार्टफोन खरीदोगे तो यहाँ पर आपको दो बिग फोल्डर देखने को मिलते हैं, जिनको आप कस्टमाइज करके यहाँ से रिमूव कर सकते हो या फिर कुछ स्मॉल साइज में भी कन्वर्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं कैमरा लवर के लिए, इसमें कौन-कौन से मजेदार फीचर्स मिलते हैं। 64 मेगापिक्सल रियर कैमरा मिलता है, 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro camera और इनके कैमरा में सोनी के सेंसर मिलेंगे, 32 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा। तो इसके कैमरा के मोड्स में आपको बता देता हूं, सबसे पहले प्रो मोड मिलेगा, फिर वीडियो, जिसमें कमाल की चीज यहां पर बोखे मोड का ऑप्शन मिल जाता है। आप बोखे मोड ब्लर के साथ में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और बोखे मोड में आपको जूमिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा। ऐसी इंफॉर्मेशन आपको कोई नहीं देगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसके अंदर आपको यहाँ पर स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है और इसमें हाईएस्ट वीडियो 4K 30 FPS में रिकॉर्ड कर पाओगे। और जैसे कि वाइड एंगल कैमरा पर स्विच करते हो तो 1080p 30 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। और फोटो के अंदर जाने के बाद में आप वाइड फोटो क्लिक कर सकते हो। और हाईएस्ट जूमिंग की बात करें तो फोटो और वीडियो में दोनों में 10x का ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड के ऊपर क्लिक करते हो तो फिल्टर के ऊपर क्लिक करना है, इसमें बोके फ्लेयर इफेक्ट मिलेगा, जिसमें काफी अच्छी फोटो भी क्लिक कर सकते हो। बैकग्राउंड के अंदर ब्लर होगा, उसके अंदर बोके फ्लेयर इफेक्ट डाल सकते हो। और फोटो की बात करूं तो देख सकते हो शटर स्पीड काफी फास्ट है और काफी अच्छी डिटेल में फोटो क्लिक करके दे देता है। वैसे इसके कैमरा फुल टेस्ट करेंगे हम तो कमेंट करके जरूर बताना। और मोर कैमरा के अंदर आने के बाद में नाइट कैमरा मिलता है, हाई रेज का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप जो भी फोटो क्लिक करोगे तो उसमें काफी हद तक जूम करके आपको डिटेल देखने को मिल जाएगी। तो आउटडोर में ये फोटो एचडी क्वालिटी में क्लिक करके जरूर देखना।
इसके बाद में मोर कैमरा के अंदर आने के बाद में पहले बता देता हूँ, पोर्ट्रेट कैमरा में आपको एक और फीचर्स मिल जाता है, टू एक्स ऑप्टिकल जूम का ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें काफी अच्छी पोर्ट्रेट फोटो भी ले सकते हो। मोर कैमरा के अंदर macro camera, slow motion, time lapse option मिलता है और डुअल व्यू वीडियो, जिसमें फ्रंट और रियर दोनों कैमरा में एक साथ में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और स्टिकर, टेक्स्ट स्कैनर, ये सारे मोड्स इसके कैमरा में मिल जाते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इसमें बहुत सारी एप्लीकेशन है जिनको तो अनइंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर hot apps and hot games को अनइंस्टॉल कैसे किया जाए, तो इसके लिए आपको इनको टैप करके रखना है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और इनको रिमूव करने का ऑप्शन मिलेगा। Hot apps and hot games को डिसेबल कर देना है। अब आप बैक आकर देखोगे वो दोनों एप्लीकेशन यहाँ से हट चुकी है। दोस्तों मोबाइल को एक हाथ से यूज कर रहे हो तो कुछ काफी मजेदार फीचर्स बता देता हूँ, एक हाथ से आसानी से यूज कर पाओगे, जिसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको नीचे स्लाइड करना है, home screen and lock screen के ऊपर क्लिक करोगे तो इसमें देख सकते हो सबसे पहले मिलता है आइकॉन पुल डाउन गेस्चर्स, जिसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में बेसिकली क्या होगा, मोबाइल को एक हाथ से यूज कर रहे हो तो ये जो भी एप्लीकेशन है इनको ओपन करने के लिए दूसरा हैंड यूज में लेने की जरूरत नहीं है, बस नीचे से स्लाइड करोगे तो सारी एप्लीकेशन आपके फिंगर के नीचे आ जाएगी और आप इनको डायरेक्ट यहीं से ओपन कर सकते हो। और एक फीचर्स बता देता हूँ, जैसे इसमें नोटिफिकेशन ड्रॉअर को नीचे लाने के लिए दूसरा हाथ यूज में लेना पड़ता है, दूसरा हाथ काम में लेना पड़ता है, लेकिन इसमें एक सेटिंग ऑन कर लेना, बस मोबाइल की सेटिंग में जाना है, home screen and lock screen के ऊपर क्लिक करना है। इसमें नीचे आने के बाद में swipe down on home screen के ऊपर क्लिक करके नोटिफिकेशन ड्रॉअर को नीचे कर देना है, इसमें क्लिक कर देना है और इसमें डबल टैप टू लॉक का ऑप्शन मिलता है, जिसको भी ऑन कर देना है, राइज टू बैक को ऑन कर देना है, double tap to wake off turn off screen इसको ऑन कर देना है। अब इसमें सबसे पहले तो जैसे नीचे स्लाइड करोगे तो नोटिफिकेशन ड्रॉअर नीचे आ जाएगा और इसमें डबल टैप करते ही लॉक कर सकते हो, डबल टैप करते ही ऑन कर पाओगे। स्मार्टफोन के अंदर आपको न्यू यूनिक वन हैंडेड मोड भी मिल जाता है। जैसे कि अगर आप स्मार्टफोन को एक वन हैंड यूज कर रहे हो तो इसके लिए आपको बस नीचे से हल्का सा स्लाइड करना है और स्क्रीन साइज छोटी हो जाएगी, आप स्मार्टफोन को वन हैंडेडली आसानी से यूज कर पाओगे और वापस नॉर्मल कुछ इस तरीके से कर सकते हो। ये सेटिंग ऑन करने के लिए आपको जाना है एडिशनल सेटिंग के अंदर और इसके अंदर जाने के बाद में नीचे स्लाइड करके वन हैंडेड मोड का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में देखो कि आप चाहे यूट्यूब चला रहे हो, कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, बस नीचे से हल्का सा स्लाइड करना है और स्क्रीन साइज छोटी हो जाएगी, वन हैंडेड मोबाइल को आसानी से यूज कर पाओगे। स्मार्टफोन में बहुत ही कमाल के गेस्चर्स एंड शॉर्टकट का ऑप्शन मिलता है। आपको किसी की भी कॉल आ रही है, आप इस तरीके से फ्लिप करोगे तो कॉल अटेंड हो जाएगी। और भी काफी मजेदार गेस्चर्स बता देता हूँ, जिसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करके नीचे गेस्चर्स एंड मोशन का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसमें सबसे पहले स्क्रीन ऑफ गेस्चर्स का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक करके इनको ऑन कर देना है। अब इसमें क्या होगा, जैसे कि Draw O to open camera, screen lock के ऊपर ओ ड्रॉ करोगे तो कैमरा ओपन हो जाएगा, वी ड्रॉ करोगे तो टॉर्च लाइट ऑन हो जाती है। और इसमें आप अपनी कस्टमाइजेशन कर सकते हो, जैसे मैंने डब्लू को ऑन किया है, इनको भी ऑन कर सकते हो। इसके अंदर मैंने ओपन ऐप को सेलेक्ट किया है, अपनी फेवरेट एप्लीकेशन कोई भी सेट कर सकते हो। मैंने फोटोज़ को सेट किया है। अब स्मार्टफोन को मैं जैसे ही लॉक करता हूँ और इसमें डब्लू ड्रॉ करता हूँ तो देख सकते हो फटाफट से एल्बम ओपन हो चुका है। और कुछ इस तरीके से ड्रॉ करूंगा तो इसके अंदर टॉर्च लाइट ऑन हो जाएगी। तो ऐसे काफ़ी सारे कमाल के गेसेस एंड शॉर्टकट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको सिंपली वहीं पर जाना है और दूसरी एप्लीकेशन भी आप यहीं से सेट कर पाओगे। और इसमें आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में नीचे यहाँ पर स्लाइड करने के बाद में एयर गैसेस का ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर देख सकते हो आंसर और म्यूट कॉल का ऑप्शन मिलेगा। इनको आपको सिंपली ऑन कर देना है और 20 सेंटीमीटर की दूरी से आप इस तरीके से फ्लिप करोगे तो कॉल का आंसर आ जाएगा। और इस तरीके से आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो कॉल है जो रिसीव डोंट रिसीव हो जाएगी। और स्क्रॉल अप डाउन का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप यूट्यूब फेसबुक को यूज कर रहे हो तो कुछ इस तरीके से दूर आपका स्मार्टफोन रखा हुआ है, इस तरीके से आप स्लाइड करके है जो स्क्रॉल डाउन और अप कर सकते हो यूट्यूब फेसबुक इंस्टाग्राम इन एप्लीकेशन के अंदर। इसके अंदर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में कुछ और कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगी। Lift to air answer call का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप देख सकते हो काफी कमाल की चीज मिल जाती है। आपको जब भी किसी का कॉल आ रहा है तो आप फोन को कान के पास में टच करोगे तो स्मार्टफोन में कॉल अटेंड अपने आप हो जाएगा। और इसमें आपको flip to mute incoming call का ऑप्शन भी मिलेगा। जब भी किसी का कॉल आ रहा है तो आप स्मार्टफोन को फ्लिप करोगे तो ये स्मार्टफोन म्यूट हो जाएगा, रिंगिंग बजना बंद हो जाएगी। स्मार्टफोन में आप एक साथ में दो दो एप्लीकेशन यूज करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। जैसे कि मैंने फेसबुक को ओपन किया, थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है और इसके आइकॉन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें फेसबुक साइज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी और नीचे की साइड में आप दूसरी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। अब अमेजॉन फेसबुक को मैं एक साथ में यूज कर पा रहा हूँ, तो कुछ इस तरीके से आप व्हाट्सएप फेसबुक को इस तरीके से एक साथ में यूज कर सकते हो। और इसको कुछ इस तरीके से आप स्क्रीन के ऊपर कहीं पर भी कस्टमाइज करके इसकी साइज को छोटा बड़ा कर सकते हो। जैसे फेसबुक फ्लोटिंग विंडो में ओपन है, नीचे की साइड में मैं कैमरा में कोई फोटो क्लिक करनी है, वीडियो रिकॉर्ड करनी है, तो वो भी एक साथ में दो दो एप्लीकेशन यूज कर पाऊंगा। स्मार्टफोन को अगर आप नाइट में चार्ज करके छोड़ देते हो, पूरी नाइट चार्ज में रहता है, तो इसकी इस हद तक है बैटरी खराब होने के चांस होते हैं। लेकिन इसमें एक यूनिक फीचर्स मिलता है अगर आपकी ये हैबिट है तो। इसके लिए आपको बस मोबाइल की सेटिंग में जाना है, बैटरी के ऊपर क्लिक करना है, नीचे स्लाइड करोगे तो स्टॉप चार्जिंग एट 80% का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो आपका स्मार्टफोन नाइट में चार्ज लगा हुआ रहता है पूरी नाइट, तो 80% होने के बाद में चार्ज होना बंद हो जाता है, जिससे आपकी बैटरी हेल्थ है जो काफी हद तक सही बनी रहेगी। दोस्तों आप नया स्मार्टफोन खरीदते हो या फिर आपके स्मार्टफोन में बैटरी के परसेंटेज श्योर नहीं हो रहे हैं, तो इसके लिए एक आपको बेस्ट फीचर्स मिलता है। सिंपल आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके अंदर स्टेटस बार का ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर आपको काफी सारे फीचर्स मिलेंगे। सबसे पहले बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप do not show को ऊपर हटाकर यहाँ पर आउटसाइड के ऊपर क्लिक करोगे तो आउटसाइड में बैटरी के परसेंटेज शो होंगे।
इन साइड के ऊपर क्लिक करोगे तो अंदर की साइड में बैटरी के परसेंटेज शो होते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूँ, बैटरी स्टाइल के ऊपर क्लिक करते हो तो इसमें आप बैटरी की स्टाइल को चेंज कर सकते हो। जैसे अभी कुछ इस तरीके से हॉरिजॉन्टल के अंदर है, इसको आप चेंज करके वर्टिकल के अंदर कर सकते हो। और लूप का ऑप्शन मिलता है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो लूप डिजाइन में हो चुका है। और अगर डू नॉट शो के ऊपर क्लिक कर देते हो तो बैटरी की स्टाइल ही शो नहीं होगी, बस आपको बैटरी के परसेंटेज शो होंगे। एक फीचर्स मिलता है इसके अंदर आपको बेसिकली क्या है, जैसे कोई भी एप्लीकेशन से मैसेज आता है तो उसका आइकॉन यहाँ पर शो होता है, लेकिन आप चाहते हो कि मेरे पास में कोई बैठा है और उस एप्लीकेशन से मैसेज आता है तो आइकॉन शो नहीं होना चाहिए, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं कौन कौन सी एप्लीकेशन को यूज करता हूँ। तो इसमें नोटिफिकेशन आइकॉन का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर यहाँ पर शो आइकॉन को हटाकर शो नंबर कर देना है। अब आपको नंबर शो होंगे कि इतनी एप्लीकेशन का मैसेज आया है, ये शो नहीं होगा कि कौन सी एप्लीकेशन एप्लीकेशन से मैसेज आया है। और रियल टाइम नेटवर्क स्पीड का ऑप्शन मिलता है, जिसको ऑन करके आप पता लगा सकते हो आपके स्मार्टफोन में कितनी एमबीपीएस स्पीड आ रही है स्मार्टफोन के अंदर नेट वगैरह की। स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट लगाने के बाद में एक कमाल का फीचर्स मिलता है। स्पेशल फीचर्स के ऊपर क्लिक करना है, क्विक लॉन्च के ऊपर जाना है और इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में बेसिकली क्या होगा, जैसे तीन एप्लीकेशन सेट करके रखिए, एडिट के ऊपर क्लिक करके आप अपनी फेवरेट एप्लीकेशन को सेट कर सकते हो। जैसे मैं क्रोम को सेट कर देता हूँ या फिर कैमरा को सेट कर देता हूँ, राइट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब स्मार्टफोन को जैसे आप लॉक करके अनलॉक करते हो, फिर होल्ड एंड प्रेस करके रखना है। इसके अंदर आपको कुछ ये एप्लीकेशन शो होगी, जिसके अंदर आप डायरेक्टली यहाँ से स्लाइड करके ओपन कर सकते हो इन एप्लीकेशन को। स्मार्टफोन में प्राइवेसी को लेकर भी काफी मजेदार फीचर्स मिल जाते हैं, कोई दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। ऐप लॉक लगाने के लिए, एप्लीकेशन हाइड करने के लिए सिंपल आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है, नीचे स्लाइड कर देना है। आप देख सकते हो app lock, hide app, private save, जिसमें फोटो वगैरह को सेव कर सकते हो, हाइड कर सकते हो। इनको ऑन करने के लिए किसी भी ऐप, ऐप के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर इसको ऑन कर देना है और इसमें आपको पहले पासवर्ड सेट करना होगा, जिसमें आप फिंगरप्रिंट या पासवर्ड पैटर्न कुछ भी एक्स वाई जेड इसमें सेट कर सकते हो। तो मैं एग्जाम्पल ये वाला सेट कर देता हूँ और एक क्वेश्चन का आंसर देना है, जिसमें क्या होगा बेसिकली आप अगर पासवर्ड भूल जाते हो तो फॉरगेट कर पाओगे। अब किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर लॉक लगाना है, उसको ऑन कर देना है। ये तो अपना सेटअप हो चुका है ऐप लॉक का। अब इसमें हाइड ऐप, कोई भी एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो तो वो ही पासवर्ड काम आ जाएगा जो आपने ऐप लॉक के ऊपर लगाया है। फिर उसके ऊपर आपको यहाँ पर सेटअप करना है। जैसे मैं यहाँ पर है ब्राउजर को हाइड कर देता हूँ, इसके ऊपर ऑन किया, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना होगा। इसमें कुछ कोड डालने हैं, वो क्या मैं आगे बता देता हूँ। जैसे वन टू थ्री फोर लगा दिया और स्टार्ट के अंदर लास्ट में हैच होना चाहिए और बीच में आप चार कोड कुछ भी डाल सकते हो। फिर राइट के ऊपर क्लिक कर देना है और ये डन, सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब आपने जैसे मैंने ब्राउजर को हाइड किया है और यहाँ पर अमेज़न के ऊपर अपन ने ऐप लॉक लगाया था तो वो वेरीफाई यहाँ पर आपको करना होगा।
और जो भी एप्लीकेशन आपने हाइड की थी वो कहाँ पर शो होगी, यहाँ से तो हाइड हो चुकी है, तो उसके लिए आपको डायलर में आना है और जो कोड आपने लगाए थे वो कोड आपको सेम यहाँ पर लगा देने हैं। और कोड लगाने के बाद में देख सकते हो जो भी एप्लीकेशन हाइड की थी वो शो हो जाएगी, है ना गाइज। कमाल की ट्रिक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। स्मार्टफोन में आप एक साथ में दो दो एप्लीकेशन यूज करना चाहते हो तो बेसिकली कर सकते हो और देखते हैं कौन कौन सी एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे। ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें देख सकते हो आप मैसेंजर वाली एप्लीकेशन को डुअल यूज कर सकते हो। फेसबुक हो गया, स्नैपचैट, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, इन सभी एप्लीकेशन को आप डुअल करके एक ही स्मार्टफोन में डुअल चला सकते हो। सिंपली जैसे बस आपको यहाँ पर क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। अब ये डुअल हो चुका है। आप जैसे ही होम स्क्रीन पर जाकर देखोगे तो आपको दो दो फेसबुक देखने को मिलेगी। इसी तरीके से आप दो दो अकाउंट चला सकते हो मैसेंजर का, फेसबुक, इंस्टाग्राम, मैसेंजर, व्हाट्सएप का। अगर आप भी स्मार्टफोन में डिस्प्ले को एक्सपीरियंस और बेटर बनाने के लिए यहाँ से बटन हटाना चाहते हो तो होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, इधर की तरफ स्लाइड करना है और सबसे नीचे देखने को मिलेगा सिस्टम नेविगेशन। इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर गेस्टर्स के ऊपर क्लिक करोगे तो बटन हाइड हो जाएंगे और बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर बटन शो हो जाएंगे। और जैसे कि अभी ये बैक वाला बटन राइट में, इसको लेफ्ट में करना है तो इधर स्लाइड करके आप लेफ्ट में भी इसको कर सकते हो। स्मार्टफोन में कोई भी फोटो हाइड करना चाहते हो तो गैलरी के अंदर जाना है, प्राइवेट का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सेट पासवर्ड सेट करने होंगे। फिर यहाँ पर आप 4 डिजिट पैटर्न कुछ भी सेट कर सकते हो। तो इसके अंदर आपको सेट करने के बाद में एक क्वेश्चन का आंसर देना है। अगर आप ऐप लॉक वगैरह को ऑन करते हो तो फिर आपको ये सेटअप करने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हो इसमें ऐड के ऊपर क्लिक करके कोई भी फोटो वीडियो यहाँ से डायरेक्टली हाइड कर सकते हो। सेट एज प्राइवेट कर देना है और वो यहाँ से एल्बम से हट जाएगी और आपको वापस शो करनी है तो इसके अंदर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा प्राइवेट के ऊपर और फिर आपको वेरीफाई करके पासपोर्ट के अंदर वेरीफाई करके आप फोटोज वीडियो जो भी हाइड की वो शो हो जाएगी, वो यहाँ पर देख सकते हो। स्मार्टफोन के ओवरऑल फीचर्स की बात करें तो कलर ओएस 14 और एंड्रॉइड 14 का सपोर्ट मिलता है और इसमें आपको एट जीबी रैम के अंदर एट जीबी रैम एक्सटेंड कर सकते हो। और मैं बता देता हूँ मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 प्रोसेसर मिलता है और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। रियर कैमरा 64 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिल जाता है जिसमें 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro camera मिलता है। तो इस स्मार्टफोन में आपको भाई ये वाले फीचर्स तो काफी अच्छे मिल जाते हैं। सबसे बेस्ट मुझे इसकी डिजाइन लगी है। गाइज अब मैं आपको स्मार्टफोन को और मजेदार बनाने के लिए कुछ फीचर्स बता देता हूँ। एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और इसमें काफी सारे मजेदार फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। स्क्रीन स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो। अगर माइक्रोफोन को यूज करके आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हो वॉइस को तो इसको ऑन करना होगा और इसमें आप साइज को भी बढ़ा सकते हो। जैसे कि हाई के ऊपर क्लिक करोगे तो काफी अच्छी क्वालिटी में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर पाओगे। फ्रेम रेट को भी सेलेक्ट कर सकते हो तो यहाँ पर आपको 30 फ्रेम रेट कर देना है जिसमें अच्छी रिकॉर्डिंग कर पाओगे।
और देख सकते हो यहाँ पर रिकॉर्डिंग फ्रंट कैमरा वीडियो भी करना चाहते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में तो वो भी कर सकते हो, इसको ऑन कर देना है। और इसके बाद में आपको नीचे आने के बाद में काफ़ी सारे यहाँ पर है जो ऑप्शन मिल जाते हैं, तो इसके अंदर आपको ये वाला कर देना है जिसमें वीडियो साइज तो ज़्यादा होगी लेकिन अच्छी क्वालिटी में आप रिकॉर्ड कर सकते हो। और नीचे आने के बाद में भी इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। पावर बटन का ऑप्शन मिलता है जिसमें क्या होता है, अगर आप इसको टैप करके रखोगे तो यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट ऑन होता है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैं इसको टैप करके रखता हूँ तो वॉइस असिस्टेंट ऑन होता है, लेकिन उसकी जगह पर पावर मेन्यू के ऊपर क्लिक करोगे तो फिर आप डबल इसमें आप टैप करके रखो तो रखोगे तो आपको स्विच ऑफ ऑन ऑफ का करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। इसमें वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट मिल जाता है जिसमें आप फेसबुक, जैसे कि मैंने वाईफाई कनेक्ट करके रखा है, आप अपना डेटा शेयर करना चाहते हो तो आप बिना वाईफाई के पासवर्ड बताए मोबाइल के हॉटस्पॉट से भी उसको डेटा दे सकते हो, यानी दोनों को एक साथ में यूज कर पाओगे। इसमें एनएफसी का सपोर्ट नहीं मिलता है। क्यूआर कोड का ऑप्शन यहीं पर मिल जाएगा, आप डायरेक्टली कोई पेमेंट वगैरह या फिर कुछ भी यहाँ से स्कैन करना चाहते हो गूगल से तो इसके अंदर आप है जो इसको डायरेक्ट यहीं से स्कैन कर सकते हो। दोस्तों आप नया स्मार्टफोन खरीदते हो या फिर आपके स्मार्टफोन में बैटरी के परसेंटेज श्योर नहीं हो रहे हैं तो इसके लिए एक आपको बेस्ट फीचर्स मिलता है। सिंपल आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके अंदर स्टेटस बार का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आपको काफी सारे फीचर्स मिलेंगे। सबसे पहले बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप do not show को ऊपर हटाकर यहाँ पर आउटसाइड के ऊपर क्लिक करोगे तो आउटसाइड में बैटरी के परसेंटेज शो होंगे, इनसाइड के ऊपर क्लिक करोगे तो अंदर की साइड में बैटरी के परसेंटेज शो होते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूँ, बैटरी स्टाइल के ऊपर क्लिक करते हो तो इसमें आप बैटरी की स्टाइल को चेंज कर सकते हो। जैसे अभी कुछ इस तरीके से हॉरिजॉन्टल के अंदर है, इसको आप चेंज करके वर्टिकल के अंदर कर सकते हो। और लूप का ऑप्शन मिलता है जो मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो लूप डिजाइन में हो चुका है। और अगर do not show के ऊपर क्लिक कर देते हो तो बैटरी की स्टाइल ही शो नहीं होगी, बस आपको बैटरी के परसेंटेज शो होंगे। एक फीचर्स मिलता है इसके अंदर आपको बेसिकली क्या है, जैसे कोई भी एप्लीकेशन से मैसेज आता है तो उसका आइकॉन यहाँ पर शो होता है, लेकिन आप चाहते हो कि मेरे पास में कोई बैठा है और उस एप्लीकेशन से मैसेज आता है तो आइकॉन शो नहीं होना चाहिए, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं कौन-कौन सी एप्लीकेशन को यूज करता हूँ। तो इसमें नोटिफिकेशन आइकॉन का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर यहाँ पर शो आइकॉन को हटाकर शो नंबर कर देना है। अब आपको नंबर शो होंगे कि इतनी एप्लीकेशन का मैसेज आया है, ये शो नहीं होगा कि कौन सी एप्लीकेशन एप्लीकेशन से मैसेज आया है। और रियल टाइम नेटवर्क स्पीड का ऑप्शन मिलता है जिसको ऑन करके आप पता लगा सकते हो आपके स्मार्टफोन में कितनी एमबीपीएस स्पीड आ रही है स्मार्टफोन के अंदर नेट वगैरह की। और फाइनल फीचर्स की बात बता देता हूँ, स्मार्टफोन में आपने पूरा दिन में क्या-क्या यूज किया वो जानना चाहते हो तो इसके लिए सिंपल आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, डिजिटल वेलबींग एंड कंट्रोल्स के ऊपर क्लिक करना है। इसमें आपको बता देगा आज आपने मोबाइल को इतनी देर यूज किया है, इतनी बार अनलॉक किया है, कितने नोटिफिकेशन आए, ये सारी सेटिंग आपको यहीं पर मिल जाएगी। और आप इसमें लॉक कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो कि कौन सी एप्लीकेशन को ज़्यादा यूज नहीं करना है। तो गाइज ये थे इस स्मार्टफोन के कमाल धमाल मजेदार हिडन फीचर्स। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में इसका फुल कैमरा टेस्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। Bye bye.